जैपूर में इन दिनों ध्रणे जोरों पर हैं लगातार जो धर्णारत ही है और यू आर मेला पर रखें और अंदोलनंत हैं और धने देने की बाद बीन के सुनाई नहीं लए डेकों अधर्ड दोडो मैंने से यहांपे द्धने लग रहें हैं जैपूर में लेकिन सरकार के न लेवल बन की और शीयच्चे पहुंचे थे जुन्हों ने यहां पर गोविन देवसी से अर्दास लगाई है उनकी के अब सदबुद्धी देते हुए उनकी जो अक्री मांग है वो उनके पूरी की जाए हाल फिलाल मेरे साथ रास्तान युवा मित्तर संगर समीत्री के जो तत आप पहुंचे हैं पिछले क्या लगता है यहां पर पूछने का क्या मतलब आप जी नमस्कार और पिछले डेड़ महीने से हम लगातार साइधिसमारक पर राजियुगंदी युवा मित्र 5000 रोजगारपुने बहाली की मांग को लेकर निरंतर डटे हुए हैं लेकिन सरकार असकी मस नहीं हुई थी लेकिन हम आज स्री नित्यानंद महापरभू स्री गोरांग महापरभू स्री देवों के देव महादेव और जनजन के आराद्दे स्री गोविन देव जी के मंदर पर हम अथा टेकने के लिए आये हैं और ये आसीस लेने के लिए आये हैं कि है परभ स्री गोविन देव जी ने उनको गरीब के बेटे को मुख्य मंतरी तक पहुंचा दिया तो हम भी उनी गरीब परिवारों के लोग हैं जो जन जन की योजनाओं को उन तक पहुंचाते थे के अंदर सरकार की बजनलाल सरकार की जो योजनाएं थी उनको जन जन तक पहुंचान प्रेतन जो आपने कर चुके हैं अगर सरकार के जो कुछ चुनिंदा मंत्रीगन है बड़ा अपसोस होता है कि उन लोगों अब हमारे पास और क्या करता है अब हमने नाक रगडा सब कुछ कह दिया था कि हम पार्टी विश्यस के लोग नहीं हैं हम गरीब जनता के लोग हैं जो उनकी योजनाओं को जन जन तक पहुचाते थे सरकार के सेतू के रूप में कार्ये कर रहे थे लेकिन फिर भी सरकार टसक जो ना मतलब जनता को आस नहीं दिखा सकते तो इसलिए हम यहां आये हैं कि जो प्रभू को सरकार मान रही है हमारी बीबाते सुने उमीद और आस लेकर यहां पहुंचे हैं सरण ली है गोविन देव जी मंदिर वो मंदिर है जो जैपूर का राध्या मंदिर है देव है रा बहुत परमभक्त हैं क्या लगता है कि अब आप ही यहां पर सरण लिए आपने को यह हमारी आकरी सरण में आगे जो अब होगा पैसला यहां गोविन देव जी के मंतिर से होगा और हमें पुरावी स्वास है कि जो ग्रीब और किसान के बैटे को गोविन देव जी बगवान हमें बाल क्यों नहीं करवा सकते हैं थो हमें पूरी आस है कि हमें बाल किया जाएगा पुरा प्रावी स्वास है इन पर और हम यहां है तो हमारी आकरी खौई से कि बगवान आपके दर से हमें कमशिकम भाली का संदेश मिल जाए और हम परिवार गर वापिस से लोड़ पास्ता चुना कि भगवान के दरपे दो अंदेर है लेकिन देर नहीं है तो हम यहाँ है और हमी विश्वास है कि हमें को बाली का संदेश मिलेगा और गोविन देव जी बजनलाल जी को सथ बुद्धी देंगे और हमारी सुनेंगे धन्यवाद कि लगतार जो मांग है वह यहां पर पूरी होती नजरा रही है इनको साब उमीद और आस है भगवान से लगा रखे इन्होंने क्योंकि गोविन देव जी मंदिर जो है वह सबकाराद्य देव है तमाम जियापूर के वासी हैं वह यहां पर मथा टेकते हैं सुबह उड़ते ही गोविन देव जी का पूजा अरजना की जाती है उसके बाद भी अपने काम पे निकलते हैं उमीद परदेश के विवे नंसों यहां पे पहुंचे हैं पहुंचे हैं नस तक होने हैं और हुए हैं क्या ने कहेंगे आपकी बांग जो है अंदेखी की जारी है हाल फिलाल आप खड़े हैं गोविंदेजी के मंदिर में क्या लगता है कि अब आपके मांग कहीना की बुलंद होगी देखिए हम दौलपुर से आए हैं भजनलाजी के नजीक से और हमने सारे प्रयास के लिए सरकार को मनाने के लिए अब हमारे जो बीवी बच्ची हैं वो हमें पुका रहे हैं कि पापा जी आप कव आओगे कव आओगे कव आओगे सरकार हमारी सुननी रही हम अपने बीवी बच्चों को कैसे स्वांतना दें कि उनके पेट पालने के लिए हम सरकार से यहां पर भीख माग रहे हैं अब हमारी जी हमने कभी हो देखा नहीं था और बस किonse na करके सरकार की नीतिएंसे कुरूतियों से सबसे खमंद गोविनद जी की सरण नमाये जैसे आपने सुधामा जी की पार लगाई थी नई ऐसे यह हम राजीर गांदी जिवां मत्रों की नईया बाष लगाए है अब हम धन से दर्म से सब तरीके से मारे जा रहे हैं और अब आप ही हमारे उपर जैसे आपने रादा के और मीरा के दाग दुलाएते आप हमें सरकार से बचाइए और सरकार से भाल करवाईए बहुत चांदार बात किये गोविन देव जी के आज जो हो लगी है कि जैसे सुदामा को आपने तार दिया उसी परकार हम राजी वांदी यो मितर पॉंज आ रहे हैं या पर उनको अपतारने का आप काम करें हम आपके ही बच्चे हैं और हम परिवारों से आते हैं जहां पर रोजी रोटी का संकर खड़ा हो चुका है क्या कहेंगे आप हम तो भगवान की शरण में आ गए हैं और को गोविंद देव जी वह भगवान है वह देव हैं जिन्होंने सुदाम अपने गरी मितर की शायता की ती उस बुरे वक्त में में आपका बुरा चलना सल रहा है क्या आप लगता है कि आपको अभी भी मानी जाएगी भगवान अगर ब्राम भगवान है जैसे गोविंद भग स्री गोविंद देव जी की स्रणली है आस और उमीद जो है लगातार बरकरार है एक मेलाबरती हो जोड़ी है मैं लास्ट आप यारा आपने अपनाया है गोविंद देव जी स्रणली है बगवान सब के हैं बगवान सुपर कुछ निए हमारे तो कहना यह हम इसी वेस पर आ जाती है हमारे जित्ते भी रहे हैं मंत्री विधायक चाहिए कॉंग्रेस ओ वीजेपी ओ सभी ने आके हमारे यहां पर माथा टेका है यह हमारे कुल देवता के रूप में ही मानने जाते है गोविंद देव जी है इनोंने जिस तरीके से दरोपती की लाज बताई ती उसी त कर्जे में डूबे हुए है हमारी आज दो महीने से तनखा नी है मारे पास खर्चा पाड़ी नी है हमारे पास पैसा नी है हम लोगों ने कर्जा ले लेके हम आज यहां पर बैठे हुए आज हमारे पास खाने के लिए कुछ नी है हम बहुत परेशानी की स्तती में है इस समय हमने हमारा सारा गोविन देव जी को ही समझा इसी इस तर पर हम आज यहां पर आके बैटे हैं और हम दिया कुमारी जी से यही कहेंगे और हमारे मुख्य मंत्री जी से यही कहेंगे कि आप जिनकी शरण में जाके बैठते हैं उनकी शरण में ही आज हम आके बैठे हैं तो आप आज उनकी ही मान के उपर हमारा बहाल का नोटिस निकालिये हमें हमारी बहाली दिलवाइए हमारे बच्चों के लिए दिलवाईए हमको हमारा करवाइए हमारा इतना ही कहना कि महिला वेर्थी ने अभी भी उमीद जो रास है वह नहीं लगाई है साब कहाई कि जिस पर दोपती आपने लाज रखना इनका एक मोटीव है कि जैसे भी हम पहुंचे है अराद देव हैं और इनका मानस यह है कि कहिने के बगवान गोई देव लाज रखेंगे और इनकी मां को जो आस है उसको पूरा करने काम करेंगे क्या कहीं आप जैसे आपने अभी बताए कि हमारे जो परदेश के मुक्या जी सीम साब उनका राद्दे हैं तो गोईन देव जी हम सब के वे राद्दे हैं और हम सब यूवा मित्रों ने आकर अर्दास लगाई है धंडवत किया ह है कि जो पिछले डेड़ दो मेने हो गए जैपर की राजदानी में सरकार की चोकट पर हम नाग रगड़ते हुए हो गए जो महिला मित्र है यूवा साती है सभी है लेकिन सरकार कहीं सुनने ही तो अब हम लास्ट में गोईन देव जी के चरणों में दंडवत किया है और अर कि उयंद जी कि और हमारे को एक हमारे परवु के उपर आराथ दें फ़िस्वास है कि जरूर्च जरूर को सदभूति देंगे और हमारे योग्त आ게 जिए हमारे मुखिए बजलाल सर्मा जी हमारे पुडोसी जिले से हैं बरतपुर से तो वो भी एक किसान परवार से ही निकले हुए हैं तो हम उन से यही उम्मीद लगा के बैठे हैं कि हमारी सुने और हमारे पांच जर परवारों को बाहल बाहली दें हमने काफी प्रयाज किया सभी नेताओं के पास में गए बस वहां से केबल वही आस्वासन के लावा कुछ नहीं मिला हमारी बेहने यां काफी दिनों से परेसान हैं बावर हो रही है और बावत होशने के बाद में अस्पदाल जा रही है और वहां से फिर हिमत करके यह धर्णना इस त Milan डटी होई हैं और दो मेने से नहीं आई है अगर हम यहां से घर जाते हैं तो घर वाले परेशान करते हैं तो हमारे pan नहीं यह कोई चारा नहीं यह often हम यहां से बहली लेकर ही जाएंगे बस यह हम सी अमिद करते हैं कि हम को बहली दें देखिए अब अबरती जो हैं दुखी है यहां पर जो बुशी बते हैं उनका सामना करना पड़ रहा है लेकिन अब जो इनकी आस है और उमीद है वो उन्होंने बगवान गोविन देव जी से लगा दी है गोविन देव जो है अराद्य देव हैं हम बार-बार कह चुके हैं आसपसंद देखे जाते हैं अब इन्होंने जो आस और उमीद बांदी है वो गोविन देव जी लगा दूखी है क्या कहीं आप बस मैं यह कहना चाहूंगा कि बजन सरकार आप के आराद्य के पास हम पहुंचे हैं आपको फकीर से राजा राजा से फकीर बनाने का जो काम कर की हैं यही करते हैं जनाराद्य और हम तो यह क्योंब चाहborg होंगे हो गई मियूशति यही क्योशति करेंगे तो तो हम पांच जार परिवारों का तारनहार करता बनिये हैं। गोविन देव जी महराज, हम आप से यही विन्ती करते हैं, कि हमारी नया को पार लगाईए। और मैं तो यह कहना चाहूंगा, कहीं ना कहीं बजन सरकार हम सब पांच जार गरीब परिवारों की सुद्ध लेगी और हमारे साथ न्याई करेगी और हमें सुकत निन्ने देगी और हम कल के लिए भी बतादे कि हम भारी तादात में मौती डूंगुरी गनेजी महराज के दर्शन भी करेंगे और महाँ भी हम उनसे भगवान से अर्दास करेंगे कि है प्रभू उन्हें भी सरकार को सद बुद्धी दे और जो हमारे परती गलत फेमिया हैं उनको दूर करके और सरकार को एक पोजिटिव संदेश सरकार की उर्शियम पाँच अजार परिवारों को दिलवाईए सरकार से मैं यह कहना चाहूंगा कि भजन सरकार आठ करोड जनता जिसने आपको अपना मेतोपून मत देकर सद तारूड करवाई है वो जनता आपकी और लालाईत है कि कभी राजिव गंदी युवा मित्तर गाउं गाउं आएगा घरगर आएगा और माननिय परधान मंतरी नर संकल प्यातरा की अंतर का सत्रा फ्लेक्सिप योजनाएं हैं आज उनकी इस्तती युवा मित्रों के नय होने की वज़े से बदतर हो गई वो ना कहीं पहुंच पा रही है ना कोई लोग उनसे जुड़ पा रहे हैं क्योंकि हम ही वो राजिव गंदी युवा मित्तर थे जो लगातार निरंतर आपकी योजनाओं को घर घर तक पहुंचाने का काम कर रहे थे अरे मैं तो यह कहना चाहता हूं कि हम युवाओं को सिर्फ वोड़ तकी सीमित मत रखिये सर हमारे में वो मादा हैं हम इतने इंटलीजेंट लोग हैं इतने सक्सम कुसल और लिटरेट तो है गौविन देव जी महराज बजन सरकार को सद्बूदी दे कि वो एक अच्छा नाम विशेस हमें दे करके हमारे रोजगार को पुने बहाल करें और हमारे घर पर हमारे माता पिता पत्ती पत्नी और बच्चों पर एक कुसहाली और मतलब अच्छा उनको अनुभव हो थन्यवाद उमीद और आस के लालत में यहां पहुंचे हैं और उमीद और आस लगातार इन्होंने बना रखी थी सरकार से भी लेकिन अब जब सरकार ने इनकी सुनवाई नहीं की तब जाकि यह गोविन देव भगवान की सरण में आये हैं उमीद अभी भी बरकरार है का मा जानना है कि अब गोविन देव जी इनकी सुनेंगे और सरकार सत्वुदी देखर उन्हों इनकी जो माली की मांग है वो इसको पूरा कराइज जाएगा कैमरापरसंड संजे सर्मा के साथ संदीप अगरवालता नगरी मेडिया चैपो